गुड मोर्निंग स्टूडंस दोरण छह हिंदी लाश्ट प्रेड में आपड़े व्याकरण समझेवातू बरबर आजे आपड़े पाठ त्रां समझदार नन्नी नो अभ्याश करीशू पाठ त्रां समझदार नन्नी इस कहानी में व्यक्ति को किसी भी परिस्थिती में अपना भलाई करने का स्वबाव नहीं चोड़ना चाहिए यह बात प्रस्तुत की गई हैं हमारे समाज में कुछ लोगों का स्वबाव बुरा हो शकता है लेकिन हमें अपना अच्छा स्वबाव नहीं चोड़ना चाहिए सबका स्वबाव एक जैसा नहीं होता अच्छे स्वबाव वाले लोग हमें सा अच्छे काम करते हैं वे दुसरों की वलाई करते हैं बुरे स् बल्ला करते हैं उनके साथ भी वे बुरा वेवार करते हैं हमें किसी भी परिस्थिती में किसी का बुरा नहीं करना चाहिए पाठ जो आपने हमेशा सारू विचार हुझ जो यह अनि बजानी मदद पाँवी जो यह वराबर तो आपने आज हुए पाठ ननी बतक तटपर आई तो उसने देखा कि एक बिच्छु दलदल में फशा है ननी एकले ना नकडु बतक अनि बिच्छु एकले विच्छी ननी बतक नदीनात किनार पर आवियो त्यारे जोईयो कि एक विच्छी कादव मां फसाई गयो छे बिच्छु ने ननी से प्रातना की बहन मुझे बचालो ननी को उस पदया आगई उसने बिच्छु को दलदल यानी कादव से उठा कर सुखे स्थान पर रख दिया विछी ये नानी ने विनंती करी प्रातना करे छे एने के बहेन मने बच्चावीलियोंने नानी ये तेना पर दया अवि गई तेनी विछी ने कादो माथी उपाडीने सुखी जग्याए मुकी दिदो विच्छु को सेतानी सुजी उसने नन्नी को डंक मार दिया ननी पिडा से तड़क उठी, उसने विच्छु से पुछा, क्यो भाई, तुमने मुझे डंक क्यो मारा, विच्छु लापर वाही से बोला, क्या करू, डंक मारना मेरा सुभाव है, अवे विच्छी नो क्यो सुभाव चे, हमेशा डंक मारवानू, गमे एवी, कोई एनी तो एने सुमार देवानो, डंक मार देवानो, त्यारे विची, विची ने टिखड सुझी, एने मस्ती करवानी सुझी सैतानी, तेने नानी ने डंक मारेो, नानी एकदम वेदना, याने कि पीडा थी एकदम तडफवा लागे, तेने विची ने पुछिऊ, केम भाई, तेमने डंक सामाटे मार्यो में तारी मदद करी तो तेमारी डंक के मारी दिदो नानी बोली तुम यह गंदी आदर छोड़ दो नहीं तो कोई मुशिबत में तुमारी रक्षा नहीं करेगा पची एने सुगिदू विच्छी ने एने किदू तुम विच्छी बेदर कारे थी बोल्यो मुशू करू डंक मारो एतो मारो स्वबाव चे पची नानी बोले चे एने केचे तुम तारी या खराबाद डंक मारवानी तारी खराबाद चे एतो छोड़ी दे नहीं तो कोई ताने मुशिबत मा तारी मदद करवा आउसे नई आपने एनी मदद करे नई डंक मार दे तो कोई एनी मदद करे कोई न करे त्यारे नानी एने केचे कि तुम तारी खराबाद चोड़ी दे विच्छू उसकी बात अनसुनी कर आगे बड़ा अनसुनी करना एतले के ध्यान न आपो एनी वातुपध्यान न आपो अने विच्छी जेचे आगड निकडी गएो ननी अपनी मा के पास नदी में चली गई माने उच्छा ननी बेटी तुम कहां रह गई थी वच्छी एनी सुगिदो त्यारे विच्छी तिनी वास साम्ड़े आवगर आगडज वजतो रह यो नानी पोतानी मा पास नदी मा चली गई मा ए पुछियो एने नानी बेटी तु क्या रह गई गई थी त्यारे एनी कहे छे ननी बोली मा एक बिच्छु दलदल में फस गई था उसे बचाने में देर हो गई नानी जे छे एनी माने के छे के एक विच्छी जे इक आदों मा फसाई गई थो तेने बचावा मामने मोड़ू थही गईू मा खुश ओकर बोली बेटी यह तुमने बहुत अच्छा काम किया एनि मा खुसत है ने बोले छे के बिटी आते खुबस सारू काम करियो नन्ना बोला लेकिन बदले में उसने मुझे डंक मार दिया तो उसे चाहे कितनी बार बचाते रहो बार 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 बचाओ वो बार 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 डंक मारता रहेगा मायने के छे कि तुँ एने कितली विच्छी जे छे एनी खराब आदतनो गुलाम छे तुँ एने गमे एतली वार बच्चावीस तो पन ए ताने डंक तो मार सेच ननी बोली मा मैं उसकी गंदी आदत छुडा कर रहूंगी अवे ननी जे छे एनी मायने के छे के हों एनी आ डंक मारवानी खराब आदत जे छे ए हों एने छोडा विनेज रैस कुछ दीन बाद बिच्छु के प्राण पुना शंकट में पड़ गए थोड़ाक दिवस पची विच्छी ना फरी थे नाओ जीव जे छे ए मुशिबत मा प एन आमाई पड़ी जाये छे अने एकदम तरवा लागे छे मोत सामने देखकर बिच्छु को ननी की याद आई हवे पेली कादो मगरी गयोतो फसाई गयोतो बिच्छी त्यारे एने नानी नी जे याद आवी थी फरी थी एने एम थीव के हवे तो बच्चीस नई फरी थी नानी नी बत्तक नी याद आवी जाये छे वह ननी को पुकारने लगा ननी ने उसकी करुण पुकार सुनली वरी पाची नानी बत्तक ने पुकारे छे अने एनी जे करुण दर्द भरी जे चीख जे चे अवाज जे चे ए सामड़ी ले चे अने ननी तरत आवी जाये छे व अब में इस गंदे सोबा वाले बिच्छु को नहीं बच्चाओंगी। पिगड़ी गयू। मुझ पर दया करो ननी का मान डोल गया। उसने सोचा हो सकता है इसने अपनी घंदी आदत छोड़ दी हो। पछी ननी नुझे मान जेचे पिगड़ी जाये चे। आने विचारे चे कि कदाच विछीये पोतानी खराब आदत छोड़ी दिदी पान हशे। झालो गया।